तो वीक अहेड की एनालिसिस करते हैं। सो, निफ्टी की अगर हम बात करें तो अभी भी अप ट्रेंड में ही है निफ्टी। जैसे लास्ट वीक भी मैंने आपसे बात की थी और मैंने आपको बताया था 200 मूविंग है उसके 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम पे इसके आसपास कोई अगर करेक्टिव मूव आता है और इस टाइप से अगर टू हंड्रेड ई के ऊपर निकलता है और कोई एंट्री मिलती है तो एक बहुत अच्छा ट्रेड सेटअप होएगा। और इस टाइप का एक सेट सेटअप हमें एक ट्रेड सेटअप हमें मिला ही था जिसमें दो सौ ढाई सौ पॉइंट का मूव एक अच्छा मिला था। तो एनीवेज अभी भी निफ्टी अप ट्रेंड में ही है और अभी भी हम इसको as a up trend he consider करेंगे। सो, मेरा ऐसा मानना है कि ये यहाँ पे जैसे हमें एक छोटा सा ब्रेकडाउन दिख रहा है, मे बी coming week में वापस से वो करेक्टिव मूव आता है और ऐसे अगर मार्केट ऊपर निकलता है टू हंड्रेड ई एम ए के पास से बाउंस बैक लेके, तो ये भी वापस से बहुत अच्छी एंट्री होगी और एक अप ट्रेंड में वापस से हम कंटिन्यू करेंगे और अप ट्रेंड में जो कुछ एक अपॉर्चुनिटी अगर स्पॉट आउट होगी तो उसको ट्रेड कर सकते हैं। बैंक निफ्टी भी गाइस सेम अप ट्रेंड में ही है मेरे हिसाब से और 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम पे आप आके देखोगे तो इस टाइप का एक ट्रेड सेटअप बन रहा है जिसमें अब मुझे ऐसा लगता है coming week में अगर कोई करेक्टिव मूव यहाँ पे आके ऐसे अगर इस तरीके से ट्रेंड लाइन भी ब्रेक करके यहाँ से ऊपर निकलने लगता है बैंक निफ्टी, तो क्वाइट पॉसिबल कि हम coming week में ये जो इस वीक का हाई था इसको भी ब्रेक करता हुआ देख सकते हैं बैंक निफ्टी को, which is a quite high possibility. So up trend में ही है और अप ट्रेंड की तरफ ही हम अपना कहीं ना कहीं एनालिसिस रखेंगे nifty banknifty दोनों के लिए। अब आ जाते हैं कुछ स्टॉक्स पे गाइस। तो सबसे पहला स्टॉक है दीपक नाइट्रेट। मैंने आपको लास्ट वीक भी स्टॉक के बारे में बात किया था, लास्ट वीक का एनालिसिस का वीडियो देख सकते हो। मैंने आपको बताया था कि हो सकता है मैं एंट्री लूँगा अभी, और अभी मैं जितने भी स्टॉक्स आपको बताऊंगा पाँच छः स्टॉक्स के एनालिसिस करेंगे। एक्चुअली वो सारे स्टॉक्स में मैं खुद पर्सनली लॉन्ग हूँ और उसमें मैं एंट्री लेके बैठा हुआ हूँ। मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखो इधर आप देख सकते हो, ये सारे स्टॉक्स में मैंने एंट्री ले रखी है। इसको रिफ्रेश कर लेते हैं एक बार। ज़्यादा नहीं है, तीन तीन लॉट के आसपास ही है। टाटा कॉम में तो ऑलमोस्ट बहुत अच्छा प्रॉफिट चल ही रहा है, थ्री पॉइंट फोर एट में साढ़े तीन परसेंट ऊपर आ चुका है और बाकी भी कहीं ना कहीं थोड़ा ऊपर नीचे चल रहे हैं। तो ये सारे स्टॉक्स में मैं एंट्री ले चुका हूँ। तो इन स्टॉक्स के बारे में डिस्कस करूँगा, इसकी जो एनालिसिस है वो आपके साथ शेयर करूँगा। मेरे डिस्कॉर्ड के सर्वर पर तो मैं जब एंट्री लेता हूँ तब एनालिसिस उसकी शेयर करता ही हूँ। ऑलरेडी मेरी सारी एंट्रीज के वक्त ही मैं अपनी एनालिसिस शेयर करता हुआ आया हूँ। अब इधर आके देखोगे, सो वो ईयर मैंने सारी एनालिसिस ऑलरेडी शेयर की थी, तो अब मैं आप लोग के साथ भी उसकी एनालिसिस शेयर करता हूँ। अभी भी उसमें काफ़ी अपॉर्चुनिटी है और एक अच्छा स्विंग मिल सकता है coming वीक्स में। सो लेट्स गेट स्टार्टेड. तो सबसे पहले ये दीपक नाइट्रेट को आप देखोगे, मैं आपको डेली के चार्ट्स पे लेके आ जाता हूँ। डेली के चार्ट्स में टू हंड्रेड ई एम ए के पास से एक बाउंस बैक है। इस तरीके से ट्रेंड लाइन ब्रेक का सेटअप भी बना हुआ है और फिलहाल हमने इसको यहाँ से एक ट्रेंड लाइन ब्रेक करते हुए देखा है। अब थोड़ा बहुत चॉपी होते होते ये ऊपर जाने की हाई पॉसिबिलिटी है और मेरा ऐसा मानना है कि जो प्रीवियस हाइज है वहाँ तक भी अगर हम वेट कर सकते हैं थोड़ा टाइम तो पॉसिबली हम पहुँच सकते हैं। So this is one analysis for Deepak Nitrite. और इसमें एक्चुअली अभी छोटे टाइम फ्रेम पे आके देखेंगे, 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम पे आ जाते हैं, तो मेरे हिसाब से 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम पे आपको मंडे को एक अच्छी एंट्री मिल भी सकती है। इस तरीके से आप एक ट्रेंड लाइन बना दोगे और यहाँ से अगर कोई बाउंस बैक होता है, ट्रेंड लाइन ब्रेक करके ऊपर जाने लगता है, सो या you can take this entry. मेरी एंट्री ऑलरेडी हो रखी है। मेरी एंट्री शायद इस तरीके की एक सेटअप में हुई थी जहाँ पे कहीं इधर कहीं ऐसे टाइप का ऐसा सेटअप बना था, तब मैंने इधर कहीं एंट्री ली थी और उसके बाद एक अच्छा मूव भी आया था। धीरे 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 पूरे हफ्ते में करेक्टिव फेज चल रहा था। अब वापस से वेट कर रहे हैं नया एक अच्छा सा जो अप ट्रेंड है वो कंटिन्यू होने का और थोड़ा ऊपर की तरफ मूव आने का। तो दीपक नाइट्रेट हो गया। दूसरा है जी एन एफ सी, ये भी लास्ट वीक मैंने आप लोग के शेयर किया था, आपको मैं बोला भी था कि मैं coming week में एंट्री ले सकता हूँ जी एन एफ सी में, तो मैंने एंट्री ऑलरेडी ले ली है जी एन एफ सी में अभी। एंड जी एन एफ सी भी गाइस देखोगे डेली के चार्ट पे ओवरऑल एक अच्छा सेटअप है, नीचे टू हंड्रेड ई एम ए से बाउंस बैक दिख रहा है। आ जाते हैं लोअर टाइम फ्रेम पे कि अगर अभी कोई फ्रेश एंट्री लेनी है तो कैसे ले सकते हैं। तो फ्रेश एंट्री में अभी भी मुझे ऐसा लगता है टू हंड्रेड ई एम ए फ्लैट हो गए, टू हंड्रेड ई एम ए के पास आके कंसोलिडेट हो रहा है। तो अगर ये यहाँ से कोई अच्छा एक ब्रेक देता है तो ये भी एक अच्छी एंट्री हो सकती है। ये जो एक नीचे से आप देखोगे धीरे धीरे ऊपर आया और फिर साइडवेज रेंज के अंदर हो गया, तो जैसे ही रेंज ब्रेकआउट करेगा फिर हम इसमें कहीं ना कहीं फ्रेश अप मूव स्टार्ट होता हुआ देख सकते हैं, which is a quite high possibility. So you can keep this stock G N F C also in your watch list. फिर दूसरा एक स्टॉक है आई ई एक्स। ये पूरा बड़ा टाइम फ्रेम पे आप देखोगे तो नया एक ट्रेंड चेंज हो रहा है, मुझे ऐसा लगता है। अभी तक एक कॉन्फिडेंटली मैं नहीं बोल सकता हूँ, जो श्योरिटी वाला ट्रेड नहीं दिख रहा है, लेकिन नीचे से हम अगर पहले से थोड़ा एंटर कर लेते तो स्टॉप लॉसेस छोटे होते हैं। जैसे मेरा स्टॉप लॉस इस ट्रेड के लिए बताऊँ तो मैंने खाली ये प्रीवियसली ऐसे ऐसे हुआ था, तो ये जो स्विंग लो है इसके नीचे रख दिया है और मेरी एंट्री ऑलरेडी हो रखी है इसमें आई ई एक्स में। आ, तो अब इसमें मुझे ऐसा लगता है कि अगर यहाँ से टू हंड्रेड ई एम ए के ऊपर शिफ्ट होके ऐसे अगर निकल जाते हैं तो ये यहाँ से जो आप देखोगे इधर से टू हंड्रेड ई एम ए के नीचे ट्रेड करना शुरू हो गया था, तो ये एक डाउन ट्रेंड का फेज था और ये डाउन ट्रेंड में से इसने ये टू हंड्रेड ई एम ए ब्रेक किया, वापस से नीचे आया, टू हंड्रेड ई एम ए पे बाउंस लिया और यहाँ से ट्राई कर रहा है अभी अप ट्रेंड में शिफ्ट होने का। तो अगर यहाँ से ये ट्रेड सक्सेसफुली आगे निकल जाता है तो इसको काफ़ी लंबा भी होल्ड कर सकते हैं, कैरी फॉरवर्ड भी कर सकते हैं, रोल ऑन भी कर सकते हैं, क्योंकि इसमें फिर एक नया बड़ा डेली टाइम फ्रेम पे नया ट्रेंड एस्टैब्लिश हो जाएगा। So this is one analysis. अब इसमें फिफ्टीन मिनट्स के टाइम फ्रेम पे आ जाते हैं एंट्री के लिए। अगर एंट्री का सेटअप आप देखना चाहोगे तो फिलहाल सेम उस टाइप से आप देखोगे तो ये भी एक इधर एक रेंज के अंदर ही घूम रहा है। तो रेंज के अंदर जब घूम रहा होता है तो अगर थोड़ा सा नीचे मिलता है और ऊपर जाने की कोशिश करता है तब एक एंट्री ले सकते हो, या तो रेंज ब्रेकआउट हो जाएगा तब आप एंट्री ले सकते हो। So you can keep this stock I E X also in your watch list. अभी दूसरा लॉरस लैब की बात करता हूँ, जिसमें मैंने खुद ने भी एंट्री ली हुई है ऑलरेडी, दिखा दूँ तो यस ये रहा लॉरस लैब भी लिया हुआ ही है, और इसके बाद एल टी और टाटा कॉम, तो ये तीनों की भी एनालिसिस देख लेंगे। तो लॉरस लैब में भी दोस्तों सेम ऐसा ही है, आप आके देखोगे तो टू हंड्रेड ई एम ए के इधर से इधर से टू हंड्रेड ई एम ए के प्रॉपर नीचे ट्रेड करना शुरू कर दिया था, वापस से टू हंड्रेड ई एम ए के ऊपर नीचे ऊपर नीचे साइडवेज हो रखा है। तो फिलहाल जो एक छोटा सा टारगेट मुझे दिख रहा है वो मैं आपको बताता हूँ। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये फिलहाल एक ऐसे रेंज के अंदर है, तो ये रेंज के अंदर जो एक छोटा टारगेट दिखता है मुझे, ये रेंज फोर हंड्रेड एंड थर्टीन तक तो आ ही सकता है रेंज के टॉप एंड तक। और अगर इसको इसने ब्रेकआउट कर दिया तो इधर देखोगे इधर रुका था, इधर रुका था, इधर रुका था, ये ब्रेक किया था लेकिन वापस अंदर आया। और इधर अगर रुका भी है, वापस से इसको ब्रेक कर देता है तो फिर मेरा ऐसा मानना है कि फोर थर्टी भी हम आराम से आता हुआ देख सकते हैं, जो कि अभी तो थ्री नाइन्टी एट पे ही है। तो लॉरस लैब में भी कहीं ना कहीं ट्रेंड शिफ्ट हो रहा है, ऐसा मुझे लग रहा है। तो ट्रेंड शिफ्ट होता हुआ दिख रहा है। So this is also one stock क्योंकि क्या है, अब जैसे निफ्टी इतना ऊपर आ गया तो बहुत सारे स्टॉक काफ़ी ऊपर आ गए तो अच्छी और रिस्क कम रिस्क वाली अपॉर्चुनिटीज़ बहुत कम बची है। इसलिए ढूंढ ढूंढ के इस टाइप के जो साइडवेज में जिनको अभी ऊपर जाना बाकी है, उस टाइप के स्टॉक्स ढूँढने पड़ रहे हैं। फिर दूसरा एक स्टॉक है एल टी एक्चुअली दूसरे भी काफ़ी स्टॉक्स है, लेकिन आज मैं फ़िलहाल खाली वो है स्टॉक्स आपके शेयर कर रहा हूँ जिसमें मैं खुद ऑलरेडी ट्रेड लेके बैठा हूँ या जो मैं खुद होल्ड कर रहा हूँ। तो क्योंकि उसमें अभी भी अपॉर्चुनिटी मुझे दिख रही है तो कमिंग डेज में जो उसमें कुछ अपॉर्चुनिटी और क्रिएट होगी तो आपको भी कहीं ना कहीं उसमें ट्रेड करने की अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। सो इधर हम आ जाते हैं एल एन टी पे। तो एल एन टी में गाइज ऐसा है कि अगर आप सपोर्ट रेसिस्टेंस की बात करो तो प्रीवियसली ये एक रेसिस्टेंस एरिया था। अप ट्रेंड में खैर रेसिस्टेंस होते नहीं है, वो बनते हैं टूटने के लिए। इधर देखोगे इधर और ये इसका ब्रेक, तो ये एक क्वाइट पॉसिबिलिटी है कि अगर अभी फ़िलहाल मैं तो ट्रेड ले रखा है, मेरे हिसाब से तो यहीं से अभी ऊपर जा सकता है, which is quite high possibility. और इस ट्रेड में मेरा स्टॉप लॉस भी काफ़ी मैं छोटा रखा हुआ है, इसलिए अगर इसमें कोई रिवर्सल मिलता है तो मैं बहुत जल्दी एग्जिट भी कर लूँगा और फिर वेट करूँगा कि ये टू हंड्रेड ई एम ए भी थोड़ा सा ऐसे फ्लैट हो जाएगी और ये जो सपोर्ट लेवल है इसके पास आके अगर कोई घूमता है और इस टाइप का कोई एक अच्छा ट्रेड सेटअप बनता है तो फिर ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी होएगी। लेकिन अब वो जब सेटअप बनेगा तब की बात तब, तो फिलहाल अभी अभी की सेटअप की बात करें तो फिफ्टीन मिनट्स के टाइम फ्रेम पे आ जाते हैं। और जो आप इधर देखोगे फिफ्टीन मिनट्स के टाइम फ्रेम में लोअर टाइम फ्रेम पे इधर ये टू हंड्रेड ई एम ए के नीचे आया था, कंटिन्यूसली टू हंड्रेड ई के नीचे ट्रेड कर रहा था। इधर इसने ट्राई किया था ऊपर निकलने का, लेकिन सक्सेसफुल नहीं रहा और फिर वापस से नीचे आ गया था और फिर इसके बाद वापस से इसने दोबारा ट्राई किया। तो ओवरऑल बार बार स्ट्रेंथ गेन करने की ट्राई कर रहा है। तो अगर अब इस बार भी मैं ऑलरेडी होल्ड कर रहा हूँ एल एन टी, इसमें शायद मेरा छोटा सा प्रॉफिट चल रहा है, ये रहा, आप देखोगे सोलह हज़ार रुपये प्रॉफिट है, खाली हाफ अ परसेंट ऊपर है, तीन लॉट है शायद उसमें। तो अब मेरी जो एनालिसिस है और मेरा जो मानना है मैं किस तरीके से उसको ट्रेड करने वाला हूँ वो बताता हूँ गाइस। तो अगर ये इधर आके टू हंड्रेड ई से बाउंस बैक लेके वापस से ऊपर चला जाता है और ये जो प्रीवियस लेवल है इसको ब्रेक कर देता है, देन इट्स फाइन, मैं होल्ड कर सकता हूँ। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता, टू हंड्रेड ई के नीचे वापस से ट्रेड करना शुरू कर देता तो मैं छोटा एक लॉस लेके उसको एग्जिट कर दूंगा और फिर वेट करूँगा नीचे जो सपोर्ट लेवल्स है उधर उसको आने का, जैसे आपको बताया था चार्ट पे। तो फिलहाल ये एक सेटअप है एल एन टी के लिए। और टाटा कम्युनिकेशन, तो टाटा कम्युनिकेशन में डेली के चार्ट्स पे आ जाते हैं गाइस। तो इधर आप आके देखोगे ये एक अच्छा फॉल आया था, अच्छा खासा टू हंड्रेड ई एम ए के पास से बाउंस बैक, और बाउंस बैक के बाद बाद खाली ओवरऑल डेली चार्ट्स पे देखोगे तो आपको चॉपीनेस दिखेगा। लेकिन ये ट्रेड सेटअप कैसे लिया था आपको फिफ्टीन मिनट्स के टाइम फ्रेम पे आके मैं दिखाता हूँ। तो फिफ्टीन मिनट्स के टाइम फ्रेम पे इधर आप देखोगे तो ये एक डाउन ट्रेंड दिख रहा था और मूविंग एवरेज भी नीचे स्लोपिंग थी, और फाइनली ये एक बहुत अच्छा ब्रेक हुआ था, नीचे आया था और रीटेस्ट था। तब ये रीटेस्ट के टाइम पे मैंने एंट्री ली थी इसमें टाटा नहीं इधर नहीं, इधर से रिटेस्ट हुआ था, ओके, इधर कहीं पे एंट्री ली थी मैंने टाटा कम्युनिकेशन में, और उसके बाद धीरे धीरे हमने इसको ऊपर जाता हुआ देखा है और फिर वापस से करेक्टिव मूव भी आया था इस वीक में, वापस से ऊपर आ गया है। तो अब मैं ट्रेल कर रहा हूँ कि जब तक ये टू हंड्रेड ई के ऊपर अच्छे से ट्रेड कर रहा है तो इसको चलने देते हैं। और जो प्रॉफिट टारगेट्स फिलहाल जो मैंने अपने दिमाग में लगा रखे हैं कि अगर वहाँ पे आएगा तो मैं एग्जिट कर सकता हूँ, तो वो है eighteen hundred and fifty, eighteen hundred and sixty, जो कि अभी तक अचीव नहीं हुए, तो coming week में अचीव हो सकते हैं, which is a quite high possibility. So this was this was some stocks for this week. I hope video में मज़ा आया होगा। मज़ा आया तो लाइक ज़रूर करना। Please take care of yourself and please take care of your parents, क्योंकि उनका आशीर्वाद आपके सिर पर बना रहेगा दोस्तों, तो ज़िंदगी में सफलता हर जगह बहुत ही आसानी से मिलेगी। टेक केयर, सी या।